Hello everyone, welcome to my channel Indian Beauty Secrets. Friends, आज मैं आपसे शेयर करूंगी कि आप घर पर ही फेशियल कैसे कर सकते हैं, जिससे कि आपकी स्किन बहुत ही ब्राइट, रेडिएंट और ग्लोइंग दिखे। जब भी हम किसी सैलून में फेशियल कराने जाते हैं तो वो बहुत ही एक्सपेंसिव होते हैं और आज के बिजी लाइफस्टाइल में हमारे पास इतना टाइम भी नहीं होता कि हम स्पेशली फेशियल कराने किसी सैलून में जाएं। तो आज मैं आपसे शेयर करूंगी कि आप अपने घर पर ही फेशियल कैसे कर सकते हैं। इस फेशियल में हम प्योर हनी यानी शहद का यूज़ करेंगे। शहद हमारी स्किन को एकदम क्लियर एंड ब्राइट बनाता है। तो आज के वीडियो में हम हनी को as a main ingredient use करेंगे। शहद के यूज़ से हमारी स्किन पर क्या-क्या फ़ायदे होते हैं वो मैं आपके साथ वीडियो में आगे जाके शेयर करूंगी। तो चलिए इस फेशियल को शुरू करते हैं। पर फ्रेंड्स, वीडियो शुरू होने से पहले आप मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे कि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। फ्रेंड्स, फेशियल के फाइव स्टेप्स होते हैं। फर्स्ट होता है क्लेंजिंग, सेकंड होता है स्टीमिंग, थर्ड होता है स्क्रबिंग यानी एक्सफोलिएशन, फोर्थ होता है फेशियल मसाज और फिफ्थ होता है फेस मास्क। इस फेशियल का मेन इंग्रेडिएंट है शहद। शहद एक नेचुरल एंटीबैक्टीरियल एजेंट होता है। ये एक्ने एंड पिंपल्स को प्रिवेंट करता है। इसमें भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, तो ये एजिंग प्रोसेस को भी स्लो डाउन करता है। ये हमारी स्किन को मॉइस्चराइज और सूद करता है और स्किन को एक नेचुरल ग्लो देता है। शहद ना ही हमारी स्किन के लिए एक नेचुरल मॉइस्चराइजर की तरह काम करता है, ये एक नेचुरल एंटीसेप्टिक एजेंट भी होता है। Honey is a natural humectant, which means it draws moisture into our skin from the environment and helps to retain it on our skin. शहद के यूज से हमारी स्किन पर से हर किस्म के दाग धब्बे दूर होते हैं और हमारी स्किन एकदम कांच की तरह बेदाग और चमकदार बन जाती है। तो चलिए अब हम अपना फेशियल शुरू करते हैं। तो हमारे फेशियल का फर्स्ट स्टेप है क्लेंजिंग। फेस क्लेंजर बनाने के लिए आप एक कटोरी में हाफ टी स्पून प्योर हनी यानी शहद लीजिए और फिर आप उसमें हाफ टी स्पून रॉ मिल्क यानी कच्चा दूध डालकर इन सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और आपका होममेड नेचुरल फेस क्लेंजर एकदम तैयार है। अपने चेहरे को गुनगुने पानी से धो लीजिए और फिर एक कॉटन पैड को इस मिक्सचर में डिप करके अपने चेहरे और गर्दन को अच्छे से इससे क्लीन कर लीजिए। शहद और दूध का कॉम्बिनेशन जो होता है आपके फेस पर से सारी गंदगी को हटाएगा और हमें फेशियल स्टार्ट करने के लिए एक बिल्कुल क्लीन फेस देगा। एक से दो मिनट के लिए अपने फेस को ऐसे क्लीन कर लीजिए और फिर गुनगुने पानी से अपने चेहरे को धो लीजिए। नेक्स्ट स्टेप है स्टीमिंग। स्टीमिंग जो होता है फेशियल का एक बहुत ही क्रूशियल स्टेप होता है। अपने फेस को स्टीम करने के लिए आप चाहें तो जो बाजार में फेशियल स्टीमर्स मिलते हैं उनसे अपने फेस को स्टीम कर सकते हैं। अगर आपके पास फेशियल स्टीमर नहीं है तो आप एक बोल भर के गर्म पानी लीजिए और फिर एक टावल से अपने सिर को ऐसे कवर करके अपने फेस को चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से स्टीम कीजिए। स्टीम करने से हमारे फेस के जो पोर्स होते हैं वो ओपन अप हो जाते हैं तो जो उसमें गंदगी होती है वो सारी क्लीन हो जाती है और आपकी स्किन अच्छे से ब्रीथ कर पाती है। तो आप चार से पाँच मिनट के लिए अपने फेस को स्टीम ज़रूर कीजिए इस फेशियल में। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप इस फेशियल में है एक्सफोलिएशन यानी स्क्रबिंग। फेस स्क्रब बनाने के लिए सबसे पहले आप एक बोल में वन टीस्पून ब्राउन शुगर लीजिए, फिर आप उसमें half teaspoon extra virgin olive oil add करें, हाफ टी स्पून प्योर हनी और 10 से 12 बूंदे नींबू के रस की डालकर इन सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और आपका होममेड फेस स्क्रब एकदम तैयार है। अब इस स्क्रब से अपने चेहरे को और गर्दन को हल्के हाथ से पाँच मिनट के लिए स्क्रब कीजिए। याद रखिए कि स्क्रब करते हुए आपको ज़्यादा प्रेशर अप्लाई नहीं करना है अपनी स्किन पे। हल्के हल्के सर्कुलर मोशंस में अपनी स्किन को मसाज कीजिए, जिससे कि जो आपके पोर्स ओपन अप हुए हैं उसमें से सारी गंदगी निकल जाए, आपकी डेड स्किन एक्सफोलिएट हो जाए, आपके ब्लैक हेड्स और व्हाइट हेड्स जो हैं जो स्टीमिंग की वजह से बहुत ही सॉफ्ट हो गए होंगे वो रिमूव हो जाए और आपकी स्किन एकदम क्लीन और क्लियर हो जाए। तो अच्छे से पाँच मिनट के लिए अपने स्किन को हल्के हाथ से ऐसे स्क्रब कीजिए। हमने इसमें जो भी इंग्रेडिएंट्स ऐड किए हैं वो आपकी इस डेड स्किन को एक्सफोलिएट करेगा। हमने इसमें नींबू ऐड किया है जो कि स्किन लाइटनिंग में हेल्प करेगा। हनी हमारे स्किन के लिए कितनी अच्छी होती है वो तो मैं आपको बता ही चुकी हूँ। हमने इसमें extra virgin olive oil add किया है जो कि हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करेगा और स्क्रबिंग के बाद स्किन बहुत ही ड्राई हो जाती है तो हमारी स्किन को ड्राई होने से प्रिवेंट करेगा। शुगर में अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड्स होते हैं जो कि हमारी स्किन को नेचुरली एक्सफोलिएट करते हैं। अच्छे से अपनी स्किन को एक्सफोलिएट करने के बाद अपने चेहरे को गुनगुने पानी से धो लीजिए। अब हम अपना फेस मसाज जेल बनाते हैं। उसके लिए आप एक बोल में one tablespoon aloe vera gel लीजिए, फिर आप उसमें वन टीस्पून हनी ऐड कीजिए और लास्ट में आप उसमें वन विटामिन ई का कैप्सूल ऐड करके इन सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और आपका होममेड फेस मसाज जेल एकदम तैयार है। फेशियल का मेन स्टेप होता है फेस मसाज। तो आप इस मसाज जेल से अपने चेहरे को और गर्दन को अच्छे से सात से आठ मिनट के लिए मसाज कीजिए। मसाज से हमारे स्किन पे ब्लड सर्कुलेशन इंक्रीज होता है, हमारी स्किन जो होती है वो टाइटन होती है, हमारे जो फाइन लाइंस एंड रिंकल्स होते हैं वो रिमूव होते हैं और जो फेस मसाज जेल हमारी स्किन में डीप पेनिट्रेट कर पाता है क्योंकि हमने एक्सफोलिएशन और स्टीमिंग करी है तो हमारी स्किन भी इससे बहुत ब्राइट और क्लियर नजर आती है। हल्के हल्के अपनी स्किन पर सर्कुलर मोशन में मसाज कीजिए, अपनी चीक्स पे, अपने फोरहेड पे, अपने जॉ लाइन पे, नोज पे, लिप्स के अराउंड अच्छे से मसाज कर लीजिए। इस फेस मसाज जेल को आपको वॉश ऑफ नहीं करना है, आपको मसाज तब तक करनी है जब तक कि आपकी स्किन में कम्प्लीटली एब्जॉर्ब हो जाए। जब आप इसे हल्के हल्के अपनी स्किन में मसाज करेंगे तो आप देखेंगे कि धीरे धीरे आपकी स्किन में डीपली पेनिट्रेट हो जाएगा और आपकी स्किन एकदम स्मूथ और फ्लॉलेस लगेगी और बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं नजर आएगी इस मसाज जेल के मसाज करने के बाद। अच्छे से अपने फेस की मसाज करने के बाद हम अपने लास्ट स्टेप की तरफ बढ़ते हैं जो कि है फेस मास्क। फेस मास्क बनाने के लिए आप एक बोल में one tablespoon orange peel powder लीजिए। नेक्स्ट आप उसमें one tablespoon pure honey add कीजिए और लास्ट में आप इसमें one tablespoon pure rose water या रोज हाइड्रोसोल ऐड करके इन सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और आपका स्किन ब्राइटनिंग फेस मास्क एकदम तैयार है। अपने फेस को अच्छे से मसाज करने के बाद आप इस फेस मास्क की एक थिक लेयर अपने चेहरे पर और गर्दन पर अप्लाई कर लीजिए। इसमें हमने ऑरेंज पील पाउडर ऐड किया है।
ऑरेंज पील पाउडर में high amounts of vitamin C होता है तो ये स्किन पर से किसी भी तरह के दाग धब्बों को, पिगमेंटेशन को रिमूव करता है, हमारी स्किन को क्लियर आउट करता है। अगर आपकी स्किन पर एक्ने और पिंपल्स हैं तो, तो ऑरेंज पील पाउडर उनको भी प्रिवेंट करता है। हमने इसमें रोज़ हाइड्रोसॉल ऐड किया है जो कि हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करेगा, नरिश करेगा और हमारी स्किन की ड्राइनेस को रिमूव करेगा। हमने इसमें प्योर हनी ऐड करी है जो कि आपकी स्किन को एकदम सॉफ्ट एंड ग्लोइंग बना देगा। अच्छे से इस फेस मास्क की थिक लेयर अपने चेहरे पर अप्लाई करने के बाद आप इसे सूखने के लिए आधे घंटे के लिए छोड़ दीजिए। अगर आपके पास फेशियल करने का भी टाइम नहीं है तो आप सिर्फ इस फेस मास्क को भी अपने चेहरे पर अप्लाई कर लीजिए हफ्ते में दो से तीन बार और आपको इस फेस मास्क के भी अमेजिंग रिजल्ट्स मिलेंगे। अच्छे से इस फेस मास्क को अप्लाई करने के बाद आप इसे सूखने के लिए आधे घंटे के लिए छोड़ दीजिए। आधे घंटे बाद जब ये सूख जाए तो आप गुनगुने पानी से अपने चेहरे को धो लीजिए। इस फेशियल को आप महीने में दो बार कर सकते हैं, यानी पंद्रह दिन में एक बार। आप देखेंगे कि इस फेशियल के एक ही बार के करने से आपकी स्किन में कितना डिफरेंस नजर आएगा। ये आपकी स्किन पर सारा सनटैन रिमूव कर देगा और आपकी स्किन को बहुत ही ग्लोइंग बनाएगा। और अगर आप इसे दो से तीन महीने कंटिन्यूसली कर लेंगे तो आपकी स्किन पर सारे दाग धब्बों को रिमूव कर देगा, आपकी स्किन को नेचुरली टाइटन करेगा और जो हनी हमने इसमें यूज करी है उसकी वजह से आपकी स्किन पर एक नेचुरल ग्लो भी आएगा। अगर आप बिना ज़्यादा पैसे खर्च किए ब्राइट एंड ग्लोइंग स्किन चाहते हैं तो इस हनी फेशियल को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thanks for watching the video. अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर कर दीजिए और जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही फायदेमंद वीडियोस के लिए। मैं मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.